Students, when we started Introduction to Data Science course, तो उस वक्त हमने कुछ चीज़ों की बात की थी, जैसे स्टैटिस्टिकल मॉडलिंग था, डेटाबेस की अंडरस्टैंडिंग थी, क्लाउड की अंडरस्टैंडिंग थी। इसी तरह एक जो मेन एरिया था वो था प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस। और प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में हम जिस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे वो है Python. Python is basically one of the fastest growing programming languages और बेशुमार प्रोग्रामिंग जो लैंग्वेजेस हैं वो अवेलेबल हैं, हमारी एक्सेस में हैं। आपने शायद कभी किसी और में काम भी किया हो, बे बेशुमार है, there are endless number of programming languages. लेकिन पाइथन की जो पॉपुलैरिटी या इसका जो यूजेज, उसके अंदर एक एक्सपोनेंशियल ग्रोथ आई है। उसकी one of the main reason is data science, या वो जो जब हम ये डिस्कस कर रहे थे कि डेटा दुनिया में कितना ज़्यादा बढ़ रहा है, ये सारी चीज़ें basically these are the reason of popularity of Python. कुछ और भी इसके रीजंस हैं इसके पॉपुलर होने के, वो भी हम डिस्कस करेंगे वन बाय वन। ये एक बेसिकली ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज है, ये ओपन सोर्स है और इसकी बेसिकली अगर हम ये देखें कि इसके अंदर जो ये बेशुमार फीचर्स होते हैं, जब जैसे आप कोई फ़र्ज़ करें कोई गाड़ी लेने जाते हैं ना, तो आप ये सोचते हैं कि आपको क्या चाहिए, कितने लोगों ने बैठना है, कितना सफ़र आपने तय करना है, किस स्पीड पे तय करना है। इसी तरह जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है आपकी, वो भी ये आपके लिए ज़रूरी है ये अंडरस्टैंड करना कि जब आप डेटा साइंस की एनवायरनमेंट में काम करते हैं, we just keep always in mind के इस कोर्स में हम जब भी कोई बात करते हैं, कोई चीज़ डिस्कस करते हैं, हमारा जो फंडामेंटल ऑब्जेक्टिव है that is to develop our understanding about data science और उससे रिलेटेड जितने भी इसके मेन पिलर्स हैं, जो उसके अंदर टेक्नोलॉजीज, मॉडल्स यूज़ होते हैं, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज यूज़ होती हैं, डाटा को आपने एनालाइज कैसे करना है, प्रेजेंट कैसे करना है, ये सारी चीज़ें जो भी हम करते हैं उसके सब के पीछे एक कॉमन चीज़ है, that is data science. तो पाइथन को भी अगर हम जब देखते हैं तो we have to सी कि अगर आप इसमें देखिए तो there are ये पावरफुल है, फास्ट है, इसका जो कोड है बड़ा सिंपल है, इजी टू लर्न है, इंग्लिश लैंग्वेज की तरह को बहुत ज़्यादा आपको उसको याद करने के लिए जो है ना कोई प्रॉब्लम नहीं पेश आती नॉर्मली। जिस तरह हम कोई डिफरेंट लैंग्वेज यूज़ करते हैं ना, सपोज़ इंग्लिश में बात करते हैं, आप उर्दू में बात करते हैं, आप चाइनीज़ में बात करते हैं, किसी भी लैंग्वेज में, तो उस लैंग्वेज के कुछ प्रोटोकॉल्स होते हैं, उसकी एक ग्रामर होती है। इसी तरह जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है उनकी भी एक ग्रामर होती है और उसको आपको फॉलो करना पड़ता है जब आप अपना कोड लिखते हैं या आप अपनी सॉफ्टवेयर के जो सॉफ्टवेयर जो डेवलप करते हैं तो उसको कोडिंग भी कहते हैं। और उसके अंदर जो मेन चीज़ है वो है होती है आपकी सिंटैक्स। सिंटैक्स है वो क्या, वो आपकी उस लैंग्वेज की ग्रामर है। और पाइथन में ये एडवांटेज है कि इसकी जो सिंटैक्स है, इसकी जो लैंग्वेज है, that is common English language, कि आप जो जैसे इंग्लिश में कुछ लिखते हैं बिल्कुल उसी तरह आप इसमें लिखते हैं। डेफिनेटली जैसे जैसे आप इसमें डीप डाउन जाएंगे, इसके डिफरेंट फीचर्स यूज़ करेंगे, डिफरेंट लाइब्रेरीज यूज़ करेंगे, डिफरेंट फंक्शंस यूज़ करेंगे, तो फिर आपको अंदाज़ा होगा कि इसमें और भी इंग्लिश लैंग्वेज अपनी जगह पे, but still you have to develop a lot of understanding, but still it is one of the easiest language to learn with. देखिए इसके अंदर ना, जैसे आप यूँ समझिए कि जैसे किसी बुक के अंदर चैप्टर्स होते हैं ना, एक बुक है उसके कोई दस चैप्टर है या बीस चैप्टर है, फिर हर चैप्टर के अंदर जो डिफरेंट उसके अंदर कंटेंट होता है, इसी तरह लैंग्वेज का भी इसके अंदर जो लास्ट स्लाइड में एक चीज़ हमने देखी, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग या ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। तो इसकी जो कोडिंग है बेसिक, जब आप उसको करते ही है कि आप छोटे छोटे ऑब्जेक्ट्स बना के उनको रख लेते हैं। इवन कि जब आप ये देखेंगे, हम इसमें एक चीज़ आप बहुत ज़्यादा सुनेंगे और यूज़ भी करेंगे, that is library. Python के अंदर जो लाइब्रेरीज़ हैं वो बहुत रिच हैं और हर लाइब्रेरी जो है आप उसको भी एक ऑब्जेक्ट समझ सकते हैं। उस लाइब्रेरी के अंदर जो एक ख़ास फंक्शन है उसको भी आप एक ऑब्जेक्ट समझ सकते हैं। तो object is basically something reusable, कि एक चीज़ आपने बना के रख ली है और आप उसको रीयूज़ कर सकते हैं as and when required according to your programming या सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट नीड्स। फिर इसका जो एक और एडवांटेज है कि ये इसको आप दूसरी लैंग्वेज के साथ बड़े अच्छे तरीके से यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये ओपन सोर्स है और आपको इसमें देखिए जब आप फ़र्ज़ करें we understand कि this is your very beginning level, आपकी अपनी जो कंप्यूटर साइंस का और डेटा साइंस की जो स्टडी है, data science is basically part of computer science, right. तो कंप्यूटर साइंस के अंदर जो डिफरेंट लैंग्वेजेस होती हैं, एक चीज़ हमने जो डिस्कस की है, अब अब आपको I believe कुछ उसका अब अंदाज़ा होगा, यू कैन कॉल इट कि जब हम वो डिफरेंट जो स्टैटिस्टिक्स के जो मॉडल यूज़ करते हैं उनके ऊपर फिर हम डाटा इकट्ठा करते हैं, फिर उस डाटा को प्रोग्रामिंग के थ्रू फिर हम उसको रिजॉल्व करते हैं, चीज़ों को मॉडल फिक्स करते हैं। ये आपने शुरू में जो हमने स्टैटिस्टिकल मॉडलिंग पढ़ी थी वहाँ पे भी आपने ये चीज़ें नोट की, फिर उसके बाद भी जो कोई क्लाउड पे और इस तरह के जो कुछ सिलेबस के कोर्सेज जो आप इससे पहले कर चुके हैं उसमें हमने ये चीज़ें डिस्कस की हैं। तो स्टूडेंट्स जैसे हर चीज़ की कोई ना कोई स्ट्रेंथ होती है, हर कोई भी टूल आप यूज़ करते हैं, कोई what ever you know, इसी तरह पाइथन लैंग्वेज जो है इसकी जो स्ट्रेंथ है वो है इसकी कम्युनिटी।
इसकी कम्युनिटी जो है वो लाखों में लोग हैं जो कि इसको यूज़, कम्युनिटी मीन्स इसके अंदर कंट्रीब्यूटर्स भी बहुत सारे हैं और वो दो तरह के लोग हैं बेसिकली। एक वो लोग हैं जो इस पर कंट्रीब्यूट करते हैं और दूसरे वो लोग हैं जो उससे फ़ायदा उठाते हैं, हमारी तरह के लोग जो कि या specially during your student life ये आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद चीज़ है। और इवन बाद में भी जब आप इसको यूज़ करना शुरू करेंगे इन योर प्रैक्टिकल लाइफ, अपनी जो आपकी प्रोफेशनल लाइफ होगी, तब भी ये चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देंगी। अब पाइथन के अंदर जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, जैसे मैंने बताया कि अगर आप ये जो देखिएगा इसमें ये जो हमने ये जो पाइथन डॉट ओ आर जी है, आप जस्ट गो टू इंटरनेट और आप वहाँ पे ये टाइप कीजिए पाइथन डॉट ओ आर जी और ये it will take to you जो पाइथन की जो वेबसाइट है, होम पेज है पाइथन लैंग्वेज का, ये आपको वहाँ पे ले जाएगा। फिर वहाँ पे आपको और भी लिंक नज़र आएंगे, जैसे पाइथन की जो विकी है, पाइथन विकी जो है बेसिकली ये बिल्कुल जैसे विकीपीडिया का आपने नाम सुना होगा, आप कोई भी, ये बेसिकली एक बहुत बड़ा इंसाइक्लोपीडिया है। Wikipedia is basically an online encyclopedia. तो उसी को उन्होंने उसी टर्म को यहाँ पे यूज़ किया कि ये जो विकी है ये एक तरह का पाइथन का इंसाइक्लोपीडिया। कि आप कोई भी आपके जहन में कोई क्वेश्चन आता है, कोई एप्रीहेंशन है, कोई चीज़ में, कोई सिंटैक्स में कोई चीज़ समझने की ज़रूरत है, तो you can go to one of these websites और फिर आप उसको वहाँ से अपनी पर्टिकुलर जो आपकी प्रॉब्लम है आपको उसका कोई ना कोई हल ज़रूर मिल जाएगा। फिर इसके अलावा ब्लॉग्स बहुत ज़्यादा होते हैं इसमें, जहाँ पे लोग अपने जो डिफरेंट प्रॉब्लम्स को, सिचुएशन को, इंडस्ट्री से रिलेटेड मामलात को डिस्कस करते हैं। तो इस तरह ये आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। फिर इसके अंदर जो इसकी ऑर्गेनाइजेशन इटसेल्फ है बहुत ज़्यादा, देखिए ये जितने ओपन सोर्स फोरम्स हैं ना, they are supported by the world. इसके अंदर जो बहुत बड़ी कंपनीज़ हैं, जो टेक्नोलॉजी कंपनीज़, वो भी इन्वेस्ट करती हैं, वो भी फंड करती हैं। और इसी तरह जो आप यूँ कह लीजिए कि उनकी अगर पैसों की ज़रूरत है तो बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस करती हैं, और जो कोडिंग करते हैं, लाइब्रेरीज़ अपडेट करते हैं, नई नई जो लाइब्रेरीज़ आ रही हैं, वो फिर आपकी तरह के जो स्टूडेंट्स हैं या जो प्रोफेशनल हैं वो फिर वो चीज़ें कंट्रीब्यूट करते हैं। तो this is how this is growing. तो इसकी जो कम्युनिटी है that is one of the fastest growing, may be the fastest growing community in the world. और ये आपके लिए be part of this community, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है ये कि be part of this community. देखें कि वहाँ पे लोग किस तरह से चीज़ें कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, आप वहाँ से क्या क्या फ़ायदे आप खुद हासिल कर सकते हैं to learn your data science degree. और इंशाल्लाह आफ्टर दैट आप इसके अंदर कंट्रीब्यूशन भी करेंगे एंड यू विल अंडरस्टैंड कि ये जो कम्युनिटी है कितनी ज़्यादा पावरफुल है।